Hi guys, welcome back to my YouTube channel, करके बना हुआ है बहुत जदा इजी है आप लोग इस फेस पैक को स्टोर भी कर सकते हो फ्रिज में बिल्कुल भी ए खराब नहीं होने वाला थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा लेकिन आप इसे 2-3 दिन के लिए अराम से स्टोर करके रख दीजे इस फेस पैक को आपक स्किन पर रहनी दीजेगा तब तक के लिए आपको कोई भी छोटी मोटी काम करने है वो अराम से कर लीजेगा फेस पैक लगे रहने के दोरान और उसके बाद प्लेइन वोटर से अपने फेस को अच्छे से वाश कर लीजेए और कोई भी अपना सिरम या मॉस्चुराइजर लगा के सो जाए और अगर नहीं भी लगाना चाहते हो ना फेस पे कुछ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं क्योंकि इसमें आलमंड ओल मिक्स है तो बहुत जादा नीद नहीं पड़ेगी आपको अपनी स्किन को मॉस्चुराइज करने की अब देख लेते हैं कि फेस पैक क उसे अच्छे से मैश कर लो आप फॉक से कर सकते हो चममच से बहुत असाने से हो जाता है ग्राइन भी कर सकते हो और उसके बाद दो तीन चममच आप इसकी ले लीजे आप इसे स्टोर भी कर सकते हो जादा बनाओ तो और अलोविरा जल आपको ले ले सकते हो या प्लांट 2-3 बूंदे आपको लेनी है आलमंड डॉयल की ठीक है अब उसको अच्छे से आप पूरे पेस्ट को बहुत अच्छे से मिक्स कर लो और क्लीन फेस पे आपको इसे अपने चेहरे पर लगाना है रात को सोने से पहले 15-20 मिनित के बाद आप अपने फेस को वाश कर लीजे और आपको लगेगा कि आपके स्किन में क्योंकि मैंने इसमें और लगा सकते हो और सुबह उठने के बाद ट्रस्ट मी आपको आपकी स्किन इतनी जादा अच्छी लगेगी ना बहुत ही जादा तो ठीक है गाईस आज के लिए इतना ही अगर आप लोगों को मेरा आज का वीड और इस फेज़ पर का एक्सपिरियंस में वेसा जरूर शेयर करना तो ठीक है मिलती हूं मैं आपसे अपने नेक्स वीडियो में अब तक के लिए अपना ख्याल रखिए खुश रहिए बाई गाईस